प्रिय विद्यार्थियों, आज हम बीए पार्ट FIRST YEAR का फर्स्ट पेपर समाजशास्त्र का परिचय के अंतर्गत नया अध्याय शुरू करेंगे, संस्कृति, जिसे अंग्रेजी में कल्चर कहते हैं। मनुष्य एक ऐसा प्राणी है जो संस्कृति का निर्माता है। संस्कृति मानव की सर्वश्रेष्ठ धरोहर है, जिसके कारण मानव अनवरत प्रगति के पथ पर अग्रसर होता जा रहा है। यदि मानव संस्कृति विहीन हो जाए तो वह पशुवत हो जाएगा, क्योंकि पशु संस्कृति के अधिकारी नहीं होते हैं। अर्थात मानव व पशु दोनों के मध्य संस्कृति का ही अंतर है। संस्कृति न केवल पशु समाज से मानव को पृथक करती है, बल्कि एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से, एक समाज दूसरे समाज से संस्कृति के आधार पर ही भिन्नता रखता है। मनुष्य अपनी शारीरिक मानसिक क्षमताओं के आधार पर ही संस्कृति का निर्माण कर सका है। मानव संस्कृति के निर्माता के रूप में समाजशास्त्री वाइट ने पांच क्षमताओं का उल्लेख किया है जो व्यक्ति की शारीरिक संरचना के कारण है, जिसके कारण मानव संस्कृति का निर्माता बना है। ये विशेषताएं निम्नलिखित हैं। नंबर एक, सीधे खड़े होने की क्षमता। मनुष्य में सीधे खड़े होने की क्षमता पाई जाती है। पशु अपने चार पैरों से चलते हैं, लेकिन मनुष्य दो पैरों से चलता है। नंबर दो, स्वतंत्रता पूर्वक घुमाए जा सकने वाले हाथ। मानव के हाथों की बनावट इस प्रकार की है कि प्रत्येक दिशा में इन्हें सुगमता से घुमाया जा सकता है तथा इनकी मदद से वो वस्तुओं को भलीभांति पकड़ सकता है। नंबर तीन, तीक्ष्ण व केंद्रित की जा सकने वाली दृष्टि। मानव के पास तीक्ष्ण व केंद्रित की जा सकने वाली दृष्टि है, जिसके कारण वह घटनाओं को देख सकता है, निष्कर्ष निकाल सकता है। नंबर चार, मेधावी मस्तिष्क। मानव की सर्वाधिक योग्यता मेधावी मस्तिष्क का होना है। मानव में विचार करने की शक्ति होती है, जिसके कारण वह किसी कार्य की योजना बना सकता है, आविष्कार कर सकता है। नंबर पांच, प्रतीकों के निर्माण की क्षमता। मनुष्य में यह क्षमता है कि भाषा के माध्यम से वह विचारों का आदान प्रदान कर सकता है और उसके लिए मानव ने प्रतीकों को जन्म दिया है। संस्कृति का समा, का मानवशास्त्रीय अर्थ। मानव शास्त्रियों ने संस्कृति का विभिन्न अर्थों में प्रयोग किया है। टायलर के अनुसार संस्कृति वह जटिल समग्रता है जिसमें ज्ञान, विश्वास, कला, आचार, प्रथा एवं इसी प्रकार की अन्य क्षमताएं व आदतें सम्मिलित हैं, जिन्हें मनुष्य समाज का सदस्य होने के कारण प्राप्त करता है। हॉबल के अनुसार संस्कृति संबंधित सीखे हुए व्यवहार प्रतिमानों का संपूर्ण योग है जो किसी समाज के सदस्यों की विशेषताओं को बताता है और इसलिए प्राणीशास्त्रीय विरासत का परिणाम नहीं होता है।
लोवी के अनुसार संपूर्ण सामाजिक परंपरा ही संस्कृति है। संस्कृति का समाज शास्त्रीय अर्थ, मैकाइवर और पेज के अनुसार संस्कृति हमारे दैनिक व्यवहार में कला, साहित्य, धर्म, मनोरंजन, आनंद में पाए जाने वाले रहन सहन और विचार के तरीकों में हमारी प्रकृति की अभिव्यक्ति है। इनके अनुसार संस्कृति व्यक्तित्व से पूर्णतया संबंधित है, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में यह संबंधित है। लैंडिस के अनुसार संस्कृति वह संसार है जिसमें एक व्यक्ति जन्म से लेकर मृत्यु तक निवास करता है, चलता फिरता है और अपने अस्तित्व को बनाए रखता है। भौतिक और अभौतिक संस्कृति। अमेरिकन समाज शास्त्री ऑगबर्ड ने संस्कृति के दो भाग बताए हैं। नंबर एक भौतिक संस्कृति, नंबर दो अभौतिक संस्कृति। नंबर एक भौतिक संस्कृति के अंतर्गत मनुष्य के द्वारा निर्मित वस्तुओं को लिया जाता है, जिनका निश्चित आकार होता है तथा इनसे मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति होती है, जैसे भवन, अस्त्र, शस्त्र, आभूषण, मशीनें। अभौतिक संस्कृति अभौतिक संस्कृति में वे सभी बातें समाहित है जो अमूर्त हैं, जैसे विचार, विश्वास, मानदंड, व्यवहार, मूल्य, प्रथा, रीति रिवाज, कानून आदि। संस्कृति के लक्षण। संस्कृति के निम्नलिखित लक्षण हैं। नंबर एक है संस्कृति की स्वाभाविक विशिष्टता एवं प्रज्ञप्ति। नंबर दो, संस्कृति के व्यक्त एवं अव्यक्त तत्व। नंबर तीन है संस्कृति निर्धारणवाद। नंबर चार है संस्कृति बनाम व्यक्ति। नंबर पाँच है संस्कृति एवं सभ्यता। संस्कृति की विशेषताएँ। संस्कृति की निम्न विशेषताएँ हैं। नंबर एक है सीखा हुआ व्यवहार। हॉवल की परिभाषा के अनुसार संस्कृति सीखे हुए व्यवहार प्रतिमानों का संपूर्ण योग है, जो कि प्राणी शास्त्रीय विरासत का परिणाम नहीं है, बल्कि किसी समाज के सदस्यों की विशेषता है। इससे संस्कृति की यह विशेषता स्पष्ट होती है कि संस्कृति सीखी जाती है, वह शारीरिक विशेषताओं के समान वंशानुक्रमण द्वारा प्राप्त नहीं होती है। नंबर दो, हस्तांतरित। सीखे जाने के गुण के कारण ही संस्कृति की यह भी विशेषता है कि इसे एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को अथवा एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित भी किया जा सकता है। नंबर तीन है विशिष्टता का गुण। क्योंकि प्रत्येक समाज की अपनी अलग विशेषताएँ होती हैं, उनकी सामाजिक भौगोलिक परिस्थितियाँ अलग अलग होती हैं, अतः वहाँ की संस्कृति भी अलग विशेषता लिए हुए होती हैं। अर्थात हर समाज की सामाजिक आवश्यकताएँ भिन्न होती हैं और उन सामाजिक आवश्यकताओं के फलस्वरूप प्रत्येक समाज दूसरे समाज से संस्कृति में भिन्नता रखता है। जैसे कि पाश्चात्य समाजों में सर्दी अधिक होने के कारण हर समय मनुष्य जूते, मोजे आदि पहने रहता है। इसी कारण वहाँ की संस्कृति में रसोई में ज़मीन पर बैठकर खाना बनाने खाने की व्यवस्था नहीं है। नंबर चार है मानव निर्मित। मनुष्य में यह अनोखी क्षमता विद्यमान है कि उसे संस्कृति का निर्माता कहा जा सकता है। मनुष्य की यह क्षमता उसकी शारीरिक संरचना के कारण है। विकसित मस्तिष्क है, तीक्ष्ण दृष्टि है, हाथों की बनावट, सीधे खड़े होने की क्षमता, अंगूठे व गर्दन की संरचना आदि उसे अन्य प्राणियों से भिन्नता प्रदान करती है, जिसके कारण ही वह अपने अनुभवों का प्रयोग कर सका है। नंबर पाँच, सामाजिकता का गुण, जो कि संस्कृति मानव की आवश्यकताओं के अनुरूप होती है, साथ ही वह सामाजिक आविष्कार का परिणाम होती है, अतः संस्कृति की प्रकृति सामाजिक है। संस्कृति व्यक्ति विशेष की नहीं होती, बल्कि वह संपूर्ण समाज की होती है। नंबर छह, समूह के लिए आदर्श। संस्कृति हर समाज व समूह की अलग होती है और वह समूह अपनी संस्कृति को एक आदर्श मानता है और उसके अनुसार ही व्यवहार करता है। इसी कारण जब दो संस्कृतियों की परस्पर तुलना की जाती है तो प्रत्येक समूह अपनी संस्कृति को दूसरी संस्कृति से आदर्श व श्रेष्ठ मानता है और उसी के अनुसार व्यवहार करने का प्रयास भी करता है। नंबर सात, अनुकूलता का गुण। संस्कृति की यह विशेषता है कि वह परिस्थितियों के अनुसार अपने आप को अनुकूलित कर लेती है। इसका कारण यह है कि संस्कृति गतिशील होती है, स्थिर नहीं। इसी गतिशीलता के फलस्वरूप वह समय समय पर होने वाले परिवर्तनों से अपना तादात्म्य स्थापित कर लेती है। उदाहरण, रेगिस्तान व बर्फीले प्रदेशों में रहने वालों की संस्कृति में पर्याप्त अंतर भौगोलिक परिस्थितियों के परिणामस्वरूप आता रहता है। नंबर आठ, संतुलन व संगठन। संस्कृति अनेक इकाइयों का समन्वित रूप है और ये इकाइयाँ पारस्परिक रूप से संबंधित है व अंतर्निर्भर होती है। अर्थात संस्कृति की विभिन्न इकाइयाँ परस्पर एक दूसरे से गुम्फित होती है और उनका संगठित रूप ही संपूर्ण संस्कृति में एक प्रकार का संतुलन तथा संगठन लाता है। नंबर नौ, आवश्यकताओं की पूर्ति। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। समाज में उसकी अनेक प्रकार की आवश्यकताएँ होती है, शारीरिक, मानसिक, सामाजिक आदि, जिनकी पूर्ति के लिए उसने संस्कृति को निर्मित किया है। संस्कृति ही मानव की प्राणीशास्त्रीय और सामाजिक दोनों प्रकार की जरूरतों को पूरा करती है। नंबर दस, अधिवैयक्तिक। क्रोबर ने संस्कृति की एक विशेषता बताई है कि संस्कृति अधिवैयक्तिक ही नहीं, अधिसावयवी भी है। संस्कृति की ये दोनों ही विशेषताएँ महत्वपूर्ण हैं। सर्वप्रथम देखें कि संस्कृति को अधिवैयक्तिक क्यों कहा गया। संस्कृति एक व्यक्ति की नहीं है, बल्कि संपूर्ण समाज अथवा समूह की होती है। यद्यपि मनुष्य ही संस्कृति का निर्माता है, इसके बावजूद भी संस्कृति की निरंतरता तथा उसका अधिकार व्यक्ति विशेष पर निर्भर नहीं है, वह तो संपूर्ण समूह की विशेषता है। प्रथाएँ, रूढ़ियाँ, परंपराएँ आदि किसी व्यक्ति विशेष द्वारा नहीं, बल्कि संपूर्ण समूह द्वारा निर्मित होती हैं।
नंबर ग्यारह, अधिसावयवी। क्रोबर ने संस्कृति को अधिसावयवी भी कहा है। अधिसावयवी कहने का आशय है कि प्राणीशास्त्रीय या जैविक क्षमताएँ और संस्कृति भिन्न भिन्न प्रकार की प्रकटनाएँ हैं। संस्कृति को जैविकीय से ऊँचा माना गया है क्योंकि संस्कृति ही मानव जीवन को नियंत्रित निर्देशित करती है। इससे प्रभावित हुए बिना मानव का अस्तित्व नहीं है। संस्कृति के अनुसार ही उसे चलना पड़ता है। साथ ही केवल जैविकीय सावयवी घटनाएँ भी संस्कृति की जनक नहीं हो सकती, क्योंकि संस्कृति वंशानुक्रमण द्वारा किसी व्यक्ति को प्राप्त नहीं होती है। वंशानुक्रमण में यह क्षमता नहीं है कि उसके माध्यम से सांस्कृतिक लक्षण एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित हो। इस कारण भी संस्कृति अधिसावयवी है। धन्यवाद।